Pitru Paksha में जरूर करें ये काम, जीवन में होगी तरक्की और मिलेगी पितृ दोष से मुक्ति। नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। दोस्तों, हिंदू धर्म में जितना महत्व देवी देवताओं को दिया जाता है, उतना ही महत्व पितरों का भी होता है। Pitru Paksha की शुरुआत हर साल भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि से होती है और Pitru Paksha पूरे 16 दिनों तक चलता है। इस साल 2024 में Pitru Paksha की शुरुआत 17 सितंबर को भाद्रपद पूर्णिमा तिथि से हो चुकी है और Pitru Paksha का समापन 2 अक्टूबर को सर्व पितृ अमावस्या के दिन होगा। Pitru Paksha में पितरों के निमित्त श्राद्ध, तर्पण, पिंडदान जैसे कार्य किए जाते हैं। मान्यता है कि विधि विधान और श्रद्धा पूर्वक Pitru Paksha में पितरों का श्राद्ध करने से उनकी आत्मा को शांति मिलती है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार Pitru Paksha के दौरान पितर अपने वंशों को आशीर्वाद देने के लिए पृथ्वी पर आते हैं। प्रत्येक पूर्वज की अपनी अपनी निश्चित तिथि होती है, जिस दिन उनके लिए तर्पण, श्राद्ध आदि क्रियाक्रम किया जाता है। जिनकी मृत्यु की तारीख अज्ञात होती है, उनके लिए भी सर्व पितृ अमावस्या की तिथि तर्पण के लिए शुभ मानी जाती है। इसके अलावा अगर आप Pitru Paksha में अपने पूर्वजों का श्राद्ध, तर्पण, पिंडदान नहीं करते हैं तो आपको अशुभ परिणाम देखने को मिलते हैं, साथ ही आपको पितृ दोष भी लगता है। और ज्योतिष शास्त्र में पितृदोष को सबसे बड़ा और खतरनाक दोष माना गया है। पितृदोष होने पर व्यक्ति के जीवन में जबरदस्त परेशानियां आनी शुरू हो जाती हैं। जीवन में भारी उतार चढ़ाव देखने को मिलते हैं। जिसकी कुंडली में पितृ दोष होता है उसको कई तरह के मानसिक तनाव झेलने पड़ते हैं और किसी काम में सफलता नहीं मिलती है। पितृदोष के कारण व्यक्ति की तरक्की में भी बाधा आती है और दाम्पत्य जीवन में तनाव आना शुरू हो जाता है। कई बार तो पितृदोष के चलते पति और पत्नी के बीच तनाव की भी नौबत आ जाती है। लेकिन ऐसी कोई समस्या नहीं है जिसका समाधान न हो। ज्योतिष शास्त्र में पितृदोष को लेकर कुछ उपाय बताए गए हैं, जिन उपायों को करने से पितृ दोष खत्म हो सकता है और आपके काम में जीवन में आ रही बाधाएं भी दूर हो जाती है और आपको पितरों का आशीर्वाद भी प्राप्त होता है।
दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि पितृ दोष कैसे लगता है और पितृ दोष दूर करने के उपाय कौन से हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप भी चाहते हैं कि भगवान श्री हरि विष्णु और पितृ महाराज का आशीर्वाद आप सभी पर बना रहे तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और कमेंट बॉक्स में सच्चे दिल से जय श्री हरि विष्णु जय दादा पितृ महाराज जरूर लिखें। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले जान लेते हैं कि पितृ दोष कैसे लगता है। तो देखिए दोस्तों, मृत्यु के बाद यदि विधि विधान से उस व्यक्ति का अंतिम संस्कार न किया जाए तो पितृ दोष लगता है। असामयिक मृत्यु की स्थिति में परिवार के सदस्यों को कई पीढ़ियों तक पितृ दोष का सामना करना पड़ता है। माता-पिता का अपमान करने और उनकी मृत्यु के बाद परिवार के सदस्यों का पिंडदान, तर्पण और श्राद्ध न करने से पूरे परिवार पर पितृ दोष लगता है। साथ ही सांप को मारने के कारण भी पितृ दोष का सामना करना पड़ता है, क्योंकि पितृ दोष का संबंध सर्प से होता है। इसके अलावा पीपल, नीम या बरगद का पेड़ काटने पर भी पितृ दोष का सामना करना पड़ता है। तो दोस्तों, ये थे वे कार्य जिन्हें करने से पितृ दोष लगता है। आइए अब जानते हैं पितृ दोष से मुक्ति पाने के उपायों के बारे में। नंबर एक, हनुमान चालीसा। पितृ दोष से मुक्ति पाने के लिए आपको Pitru Paksha में नियमित रूप से रोजाना हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए। हनुमान चालीसा का पाठ करने से हनुमान जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है और पितृदोष से मुक्ति मिलती है। नंबर दो, सिक्के इकट्ठा करें। Pitru Paksha में परिवार के सभी सदस्यों से बराबर मात्रा में सिक्के इकट्ठे करके उन्हें मंदिर में दान करें। ऐसा आप पांच गुरुवार को करें। मतलब यह कि यदि आप अपनी जेब से दस का सिक्का ले रहे हैं तो घर के अन्य सभी सदस्यों से भी दस से दस के सिक्के एकत्रित करके इन सिक्कों को मंदिर में दान कर दें। यदि आपके दादाजी हैं तो उनके साथ जाकर दान करें। नंबर तीन, कपूर जलाएं। कपूर जलाने से देवदोष व पितृदोष का शमन होता है। इसलिए Pitru Paksha में प्रतिदिन सुबह और शाम घर में संध्यावंदन के समय कपूर जरूर जलाएं। कपूर को आप घी में डुबोकर जलाएं और कभी-कभी गुड़ के साथ मिलाकर भी जलाएं। ऐसा करने से आपको जल्द ही पितृ दोष से मुक्ति मिलेगी और आपको अपने पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होगा। नंबर चार, झूठे बर्तन।
Pitru Paksha में भूल कर भी किचन या घर के किसी भी कोने पर जूठे बर्तन नहीं रखें और Pitru Paksha में साफ सफाई का पूरा ध्यान रखना चाहिए। Pitru Paksha के दौरान किचन में जूठे बर्तन रखना बहुत अशुभ माना जाता है। रात के समय जूठे बर्तन रखने से भी मां लक्ष्मी नाराज हो जाती हैं और पितृदोष भी लगता है, इसलिए Pitru Paksha के समय घर में जूठे बर्तन नहीं रखने चाहिए। नंबर पाँच, भगवान शिव से जुड़ा उपाय। भगवान शिव से जुड़े उपाय पितर दोष दूर करने में बहुत ही प्रभावी माने जाते हैं। Pitru Paksha में सोमवार की सुबह स्नान करके शिव मंदिर में आक के 21 फूल, दही, बिल्वपत्र के साथ भगवान शिवजी की पूजा अर्चना करें। मान्यता है कि 21 सोमवार तक इस प्रकार से पूजा करने से पितरदोष समाप्त होने लगता है और आपके जीवन में फिर से खुशियां आने लगती हैं। इसके अलावा रोज अपने कुल देवता और इष्ट देवता की पूजा करने से भी पितृदोष दूर होता है। नंबर छः, गाय का दान। जिस व्यक्ति की कुंडली में पितरदोष हो और अगर वह व्यक्ति Pitru Paksha में गाय का दान करे तो बहुत ही लाभकारी होता है। आप चाहें तो जगह-जगह पानी के घड़े रखवाकर राहगीरों के लिए व्यवस्था कर सकते हैं। ऐसा करने से पितृ दोष से मुक्ति मिलती है और अन्न धन के भंडार भर जाते हैं। नंबर सात, गरीब कन्या का विवाह। अगर आपको पितृदोष है तो आपको किसी गरीब कन्या के विवाह में आपको मदद करनी चाहिए। ऐसा करने से विशेष पुण्य की प्राप्ति होती है। इसके अलावा गरीब और बीमार लोगों का इलाज करवाने से पितृ खुश हो जाते हैं और आपका पितृ दोष दूर हो जाता है। नंबर आठ, गाय को चारा खिलाएं। Pitru Paksha में हर रोज गाय को चारा और गौग्रास खिलाना चाहिए। गौग्रास का मतलब भोजन बनाते समय पहली रोटी गाय की निकालने को कहते हैं। ऐसा करने से देवी देवताओं की कृपा प्राप्त होती है। शास्त्रों में बताया गया है कि Pitru Paksha में पूरी भावना के साथ गाय को चार खिलाने से श्राद्ध कर्म का पूरा फल मिलता है और पितर भी तृप्त होते हैं। Pitru Paksha में गौ ग्रास और हरा चारा खिलाने से पितरों का परिवार पर सदैव आशीर्वाद बना रहता है। नंबर नौ, परिजनों का फोटो। घर की दक्षिण दिशा की दीवार पर अपने स्वर्गीय परिजनों का फोटो लगाकर उस पर हार चढ़ाकर रोजाना उनकी पूजा करें। ऐसा करने से पितृदोष से मुक्ति मिलती है और पितरों के साथ साथ देवी देवताओं का भी आशीर्वाद प्राप्त होता है।
नंबर दस, गंगाजल। Pitru Paksha में हर रोज पूरे घर की साफ सफाई के बाद मुख्य द्वार की सफाई करें और फिर पूरे घर में गंगाजल का छिड़काव करें। ऐसा करने से सकारात्मक ऊर्जा का संचार होगा, साथ ही नकारात्मक ऊर्जा और दोषों से मुक्ति मिलेगी। इसके अलावा ऐसा करने से आत्मिक शांति मिलेगी और पितृदोष भी दूर होता है। साथ ही Pitru Paksha में हर रोज स्नान करने वाले पानी में भी थोड़ा सा गंगाजल मिला लें। ऐसा करना शुभ माना जाता है। नंबर ग्यारह, पितरों के नाम का दीपक। Pitru Paksha में हर रोज सुबह शाम पितरों के नाम से एक दीप दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके जलाना चाहिए। Pitru Paksha में दक्षिण दिशा से ही पितर पृथ्वी लोक पर आते हैं। साथ ही जिस दिन पितरों का श्राद्ध कर्म कर रहे हैं उस दिन दक्षिण दिशा की ओर मुख करके अपने पितरों का आह्वान करते हैं। ऐसा करने से जल्द से जल्द पितृ दोष दूर हो जाता है। नंबर बारह, इक्कीस बेलपत्र। Pitru Paksha में शनिवार के दिन गाय का कच्चा दूध किसी बिल्व पत्र के पेड़ की जड़ पर थोड़ा सा चढ़ाए एवं उसी पेड़ से इक्कीस बिल्व पत्र तोड़कर ले आएं। ध्यान रखें, बेलपत्र के पत्ते कहीं से भी खंडित न हो और जमीन पर न गिरे हों। उसके बाद बेलपत्र को घर लाकर पानी से साफ करें। अब तांबे या चांदी के एक लोटे में गाय के दूध को डोट भर लें एवं थोड़े से काले तिल मिला लें। अब ये सभी सामग्री लेकर किसी शिव मंदिर में जाएं। अगर शिव मंदिर में शिवलिंग पीपल के पेड़ के नीचे स्थापित हो तो सबसे उत्तम माना जाता है। शिव मंदिर में पहुंचकर सबसे पहले पीपल के पेड़ पर थोड़ा सा दूध चढ़ाकर सात बार परिक्रमा करें। परिक्रमा के बाद शिवलिंग के सामने पूर्व दिशा की ओर मुख करके बैठे, फिर हाथ जोड़कर अपने सभी ज्ञात-अज्ञात पितरों को याद कर प्रार्थना करें कि आपके मोक्ष की कामना से हम भगवान शिव शंकर जी की विशेष पूजा करने जा रहे हैं। निश्चित ही भगवान भोलेनाथ आपकी आत्मा को मोक्ष मुक्ति प्रदान करें। अब विधिवत सबसे पहले गाय के दूध से शिवलिंग का अभिषेक करें। बेलपत्र सहित सभी पूजन की सामग्रियों एक एक पितृ दोष से मुक्ति की प्रार्थना करते हुए शिवलिंग पर अर्पित करें। इस उपाय और शिव कृपा से कुछ ही दिनों में पितृ दोष से होने वाली पीड़ा दूर हो जाएगी। नंबर तेरह, केसर का तिलक। Pitru Paksha में पीपल या बरगद के वृक्ष में जल चढ़ाते रहना चाहिए और केसर का तिलक भी लगाना चाहिए। इसके अलावा Pitru Paksha में विष्णु भगवान के मंत्र जाप, श्रीमद् भागवत गीता का पाठ करने से पितृदोष चला जाता है।
नंबर चौदह, ब्राह्मणों को भोजन कराएं। Pitru Paksha के दौरान पितरों के लिए विधि विधान से तर्पण और श्राद्ध करें। साथ ही ब्राह्मणों को भोजन कराएं और उन्हें दान दें। साथ ही वर्ष की प्रत्येक एकादशी, चतुर्दशी, अमावस्या पर पितरों को जल तर्पण करें और त्रिपंडी श्राद्ध करें। ऐसा करने से आपको पितरों की विशेष कृपा प्राप्त होगी। नंबर पंद्रह, दक्षिणमुखी मकान। दक्षिणमुखी मकान में कदापि नहीं रहना चाहिए। यदि दक्षिणमुखी, नैऋत्य कोण या आग्नेय कोण में मकान है तो मकान के सामने दरवाजे से दोगुनी दूरी पर नीम का पेड़ लगाकर उसकी सेवा करें। नंबर सोलह, रोटी खिलाएं। Pitru Paksha में कौए, चिड़िया, कुत्ते और गाय को रोटी खिलाते रहना चाहिए। उक्त चारों में से जो भी समय पर मिल जाए उसे रोटी खिलाते रहें। इसके अलावा किसी सार्वजनिक स्थल पर पीपल का पौधा लगाएं और उसकी सेवा करें। रोजाना श्रीमद् भागवत गीता के सातवें अध्याय का पाठ करने से भी पितृ दोष खत्म होता है। नंबर सत्रह, नवग्रह रुद्राक्ष। पितृ दोष के हानिकारक प्रभावों से बचने के लिए आप Pitru Paksha में पांच मुखी, सात मुखी, आठ मुखी और बारह मुखी रुद्राक्ष धारण करें। आप चाहे तो नवग्रह रुद्राक्ष माला भी पहन सकते हैं। इससे आपको शुभ फलों की प्राप्ति होगी। साथ ही दोस्तों, Pitru Paksha के दौरान शाम के समय जल रखने वाले स्थान पर पितरों के नाम का दीपक जलाएं। ऐसा कहा जाता है कि इससे घर में सुख शांति बनी रहती है और पितृ दोष से भी मुक्ति मिलती है। नंबर अठारह, किचन में पानी के पास दीपक। Pitru Paksha के दौरान घर के ईशान कोण में यानी कि अपने घर के उत्तर पूर्व कोने में गाय के घी का दीपक जलाने से भी मां लक्ष्मी की कृपा बरसती है। इसके अलावा शाम के वक्त किचन में पानी के पास दीपक जलाने से भी पितरों का आशीर्वाद मिलता है और आपके घर में उनकी कृपा आती है। इस उपाय को पूरे सोलह दिन लगातार करने से आपके घर में सुख और सुविधाएं बढ़ने के साथ ही जीवन में सुकून शांति स्थापित होती है और पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होता है। नंबर उन्नीस, भोग। पितृ दोष के निवारण के लिए Pitru Paksha में और अमावस्या पर पितरों के निमित्त भोग लगाएं और पितृस्तोत्र का पाठ करें। इसके अलावा आप पितृ दोष को समाप्त करने के लिए Pitru Paksha में भगवान शिव की रोजाना पूजा करें या किसी योग्य ब्राह्मण से अभिषेक कराएं। ऐसा करना आपके लिए शुभ रहेगा। तो दोस्तों, यह थे वह उपाय जो Pitru Paksha में करने से पितृ दोष से मुक्ति मिलती है।
अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और आपके अपने चैनल Rangila baba official को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट कर ले ताकि आपको हमारी आने वाली हर एक न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।